एक कहावत बहुत प्रसिद्ध है कि पूत के पांव पालने में ही नजर आ जाते हैं और तेजस्वी यादव को देख के भी अब नजर आ रहा है कि वो मुख्यमंत्री बनने के प्रबल दावेदार हैं और बिहार विधानसभा चुनाव 2025 में वो मुख्यमंत्री बन के ही दम लेंगे। जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं और जिस तरीके से उनका क्रियाकलाप है, वो इस बात का सबूत है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में तेजस्वी यादव बहुत बड़ा खेला करने वाले हैं, क्योंकि जो अभी से उन्होंने माहौल बनाना शुरू किया है वो काबिले तारीफ है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्यों इस तरीके की बात तेजस्वी यादव के लिए कह रहा हूं, इन शब्दों का प्रयोग कर रहा हूं, वो सब कुछ मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। आपको बता दूं कि एक बार रामधारी सिंह दिनकर से यह पूछा गया था कि आप नेहरू जी के संसद में सदस्य हैं, नेहरू जी के संसद में सदस्यों की क्या स्थिति है। उस वक्त दिनकर ने बताया था कि नेहरू जी कृष्ण हैं और बाकी जो भी संसद सदस्य हैं वो गोपियां। नेहरू जी को इस तरीके से ताकते हैं कि नेहरू जी एक नजर बस उनको देख लें और उसके बाद वो बहुत खुश हो जाते हैं, उनका पूरा दिन बन जाता है। और वो इस बात को नेहरू जी के सरकार में रहते हुए कहे थे और नेहरू जी के बारे में बताया था कि वो अपने सांसदों को ज्यादा तवज्जो नहीं देते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर बात किया जाए तेजस्वी यादव के बारे में, तो तेजस्वी यादव का जो क्रियाकलाप है और जिस तरीके से अपने छोटे से छोटे कार्यकर्ताओं से वो मिल रहे हैं, वो इस बात का सबूत और गवाह दोनों है कि तेजस्वी यादव जो काम कर रहे हैं उन्हें बिहार का सबसे बड़ा जमीनी नेता बना देगा। जिस तरीके से वो अपने कार्यकर्ताओं के साथ मिल रहे हैं, मिलजुल रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं, उन्हें अपने कार्यक्रम में बोलने का मौका दे रहे हैं और छोटी से छोटी चीजों को सुधारने का, उसे बेहतर करने का और हर एक कार्यकर्ताओं का जो भी प्रश्न आ रहा है उसका सही सही जवाब देने का कार्य कर रहे हैं। ये काम बताता है कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बनने के राह पे निकल पड़े हैं। इसके पहले कारण समझ लीजिए। कारण ये कि कुछ भी अगर होता है, मान लीजिए कि बूथ लेवल का जो काम होता है वो कार्यकर्ता देखते हैं, अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल का कोई कार्य होता है तो वो भी कार्यकर्ता ही होते हैं और वो वो कार्य भी कार्यकर्ता ही देखते हैं। हर जगह तेजस्वी यादव उपलब्ध नहीं हो सकते और इस वजह से इस बात को तेजस्वी यादव बहुत अच्छे से समझते हैं और अपने कार्यकर्ताओं को अपने साथ में कैसे रखना है, उनको खुश कैसे करना है, उनकी बातों के ऊपर अगर कोई संज्ञान लेना हो तो वो कैसे लेना है, ये सब कुछ उन्हें आने लगा है। आभार यात्रा पे निकलने के बाद तेजस्वी यादव का एक अलग रूप दिखाई दे रहा है, जहां पे वो अपने मीटिंग में, अपने संवाद में कार्यकर्ताओं को बोलने का मौका दे रहे हैं। वो जमीन की सबसे पहले सच्चाई को जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आरजेडी की क्या स्थिति है और साथ ही साथ कार्यकर्ताओं का मनोबल भी बढ़ रहा है कि हमारा नेता हमको बोलने का मौका देता है, तवज्जो देता है, वो कहता है कि आप आके बोलो, सामने आके खड़े रहो। और इसका फायदा ये होगा कि कार्यकर्ताओं के अंदर जो जोश और जो उत्साह तेजस्वी यादव के लिए होगा वो काबिले तारीफ होगा और ये उत्साह ही उनको मुख्यमंत्री बना सकता है। अब ये बात समझिए, क्योंकि कार्यकर्ता बूथ लेवल पे मेहनत करेंगे, जब उनका नेता आके उनसे मुस्कुरा के बात करता है, उनकी समस्याओं पे गंभीरता से सोचता है और विचारता है, तो कार्यकर्ता भी खुश हो जाते हैं और कहते हैं कि हाँ, मेरा नेता यही है जो हम पिछड़े श्रेणी में खड़े हुए या फिर सबसे अंतिम पंक्ति में खड़े हुए कार्यकर्ताओं की भी बात सुनता है और उनकी बात के ऊपर काम भी करता है, और इस वजह से कार्यकर्ता खुश होंगे। मैं आपको बता दूं कि वो 10 सितंबर से यात्रा पे निकले और यात्रा पे निकलने के बाद वो अब तक लगभग 6 पोस्ट सिर्फ कार्यकर्ताओं के लिए कर दिए हैं, कार्यकर्ताओं के बारे में कर दिए हैं और कार्यकर्ता उनके लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं इस बात का बखान किया है उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से। और ये बात बताता है कि वो कितना तवज्जो देते हैं और जो शब्दों का प्रयोग किया है उन्होंने, आप सुनिए, आपको भी लगेगा कि वाकई जिस तरीके से कार्यकर्ताओं को तवज्जो दे रहे हैं, आगे लाने की बात कर रहे हैं, ये काम अभी पूरे बिहार में कोई नेता कर रहा है तो उसका नाम तेजस्वी यादव है। सभी कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं, उन पे ध्यान दे रहे हैं। और पोस्ट पढ़ के सुना देता हूं आपको उन्होंने क्या-क्या लिखा है। एक पोस्ट में वो लिखते हैं, अभी से तेरह घंटा पहले की कार्यकर्ता द्वारा आम लोगों के साथ किए गए संवाद, सम्मान, आचरण और व्यवहार की छोटी-छोटी बातें ही चरित्र और संस्कार की दर्पण होती है। कार्यकर्ता दर्शन सह संवाद कार्यक्रम, और इनका ये स्लोगन है कार्यकर्ता दर्शन सह संवाद कार्यक्रम। मतलब वो कार्यकर्ताओं से मिल नहीं रहे, कार्यकर्ताओं को कुछ बता नहीं रहे, कार्यकर्ताओं का दर्शन कर रहे हैं, उनसे मिलकर उन्हें उत्साहित कर रहे हैं। और इसी तरीके के छह पोस्ट हैं जो सिर्फ उन्होंने कार्यकर्ताओं के लिए अब तक किए हैं। और ये बात बताता है कि तेजस्वी यादव जिस तरीके का काम कर रहे हैं उससे उनके कार्यकर्ता खुश हैं। इससे पहले उन्होंने अपने लीडरशिप का जलवा कई बार दिखाया है, कई बार बिहार सरकार में बड़ी भूमिका भी उन्होंने निभाई है और बड़ी भूमिका के साथ साथ उन्होंने साबित भी किया है कि मैं कितना अच्छा लीडर हूं, लेकिन कितना अच्छा जमीनी नेता हूं। अब इस बार वो अपनी इस आभार यात्रा में प्रस्तुत कर रहे हैं और बिहार को जनता को यही चाहिए, बिहार की जनता को यही देखना है कि आखिरकार जमीनी स्तर पे उनका दुख दर्द कौन हर सकता है, उनके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कौन निकाल सकता है। कार्यकर्ता जो है वो आम लोगों को भी जानते हैं, उनसे मिलते जुलते हैं और वो जब कहेंगे कि सीधे तेजस्वी यादव से हमारी बात होती है तो बाकी लोगों को, को भी उनके ऊपर भरोसा होगा और वो उनकी बातों को मानेंगे और इस बात को तेजस्वी यादव भली भांति समझ चुके हैं। और इसीलिए मैं बता रहा था कि बिहार विधानसभा चुनाव में तेजस्वी यादव जो है मील का पत्थर साबित होने वाले हैं और जिस तरीके से उन्होंने रणनीति बनाई है, ये रणनीति जो अगर लागू कर दिया उन्होंने और इसे अच्छे तरीके से अपने आप को साबित कर दिया, इस नीति को साबित कर दिया, तो मुख्यमंत्री बनने से उनको कोई रोक नहीं पाएगा। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके और तेजस्वी यादव को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।